क्या, तुझे आशिक और गुत्ते के बीच किसे मेरेटिस नहीं पता? अरे सालों को कितनी भी लात मारो, दोनों घूम फिरकर वापस उसी गली में आ जाते हैं मुझे नहीं कि इपोर्टेंट कॉल आ रहा है, मैं ते को कॉल बैक करती हूँ ओके, बाई अरे, ये तो डिस्कनेक टोले, वापस से कॉल करती हूँ जोड़ी पिछे से तो आई तंदा कि, आगे से प्रियंक चौप्राना से पर निती से, काम चला लूंगा प्रियंक के, तो आश्रा की बिना ने लागे हलो मिस्टर, कहां पो गए? जी वो.. वो वो क्या? ये सर्वो समस्या समाधान के इंद्र का ओफिस है, यहां पर हार समस्या का समाधान होता है आपके भी कोई समस्या है? मा ये तो गड़ी बड़ी समस्या है अच्छा, तो से बैटिये, और बताये कहा है, खड़े खड़े बले तो GST लागेते GST? नई, अगर आप कमफटे बले तो खड़े खड़े बताये, no problem मारा शुशूरी ना पड़ीती है, पता ना सिखा दो क्या? हाँ, मैं बहुत कोशिस करूँ और छोड़ी एक ही अकांते आने वाले पंद्रला को रखके ना तो हो आते हैं, ना तो ये पड़ती हैं अच्छा आप आप श्रासन भीक से नी देते होंगे ना? मैडम, मैं तो डारेक पोस्टिंग देता हूँ पिर भी नमाँ की सचली पोस्टिंग, कैसी पोस्टिंग? असादी की अरे, ऐसे दैदेग शादी क्यों करता है? मारे अम्मा ने की है मारे बापु से मारे अम्मा ने बापु को तो देखाते गड़ता है अरे, वो उस जमाने में होता होगा आजकर की लड़किया ऐसा नहीं करती है तो कैसे करती है आजकर की लड़किया पहले लड़के को जानती है समझती है प्यार महबद उसके बाद शादी करती है और हनीमून शादी हो जाएगी तो हनीमून भी हो ही जाएगा पर मारेक तो घन सरे offer हानीमोन के साधी के भेताम के जो साए लट काज हम गहां क्या? तो तो आपमे कोई खोड़ूगी? अब बिन आन ही मून के क्यासे कुई जानने की मारे में कोई खोट है। हाँ, आज लिए जात बनी भी है क्या? देखिये, उपर वाले में हम रड़कियों को एक six cent दिया हुआ है। इससे जैसे ही रड़का हमारे पास आता है, हम उसकी नियाद भाफ लेते हैं। अच्छा, तो आपने भाफी है। क्या? हमारे नियाद नहीं, मैंने आपको उस नजर से देखा ही नहीं। अब भी तो आपने का आपकी छोडियों के पास six cent दो है, तो आपके पास नहीं है क्या? कि आपकी छोडियों है, never doubt है। Shut up! आप उससे बत्तमीजी से बात नहीं कर सकते। बत्तमीजी ना कर रियों मैडम, मैं तो अपने जन्दम ना लेश लिए पूछ रियों। क्योंकि मारे पास तो आप के लिए भी प्रपोजल है। प्रपोजल? हाँ मैडम, I love you, साधी कर लों उससे। वाट? हाँ, शोरी तो आप लियो, तुम्हारा प्रपोजल काना तो बनता ही है। अरे लेकिन चलो, पहल उठो यहांसे। अच्छा, तो आप मंड़े। चली टाइक मंड़े। अरे चला, उठो और पहले भाजा के बैटो। मतलब आप लिम्हार को रिजर्ब कर ली है। हाँ, क्योंकि मैं शादी नहीं कर सकती। मैडिकली एंपी ठोके है। तुम्हार के बैटो। तुम्हार के बैटो। अच्छना क्या भड़ करियो मैडम। मैं तो आपने जन्रल नालेश के लिए पूछ यहां। तुम्हार के बैटो। मैं कितने उदारण दे सकूँ है। वो सब मुझे भी पता है। पर हर किसी के अपने अपने प्रायोरिटी होती है। अब बैठो। और तुम्हारी समास्या के समाधान के बारे में कुछ सोचते हैं। मैं तो सोच नहीं हूँ। अमारा समाधान भी सामने ही बैठो है। मैंने कहें भ्याना, मुझे शादी में कोई इंट्रेस्ट नहीं है। और अमारे को तो आद में घणा इंट्रेस्ट है। तुम्हें तो हंडेड़ पट्शन शिवा नहीं बख्का। कि मारे चुनन मुन्नों की अमा तो तुम ही बढ़ सके। और अपनी समस्य का समाधान चाते हुआ। तो जो मैं पूछू, सिर्फ उसका जवाब देना। ये बताओ, तुम करते क्या हूँ। रोज बारा बज़े सोके उकता हूँ। एक घंटा योगा करके खाता पीता हूँ। और फिर मर्सेडीस ने बैटके छोरी पटाने निकल पड़ता हूँ। मर्सेडीस ने? हाँ जी, कभी-कभी तो और्डी शॉट्डील लेके निकल पड़ता हूँ। और्डी? याली तुम अच्छे का से रही सो। हाँ जी, मारे बापो गनान तो सुनुए होएगा। मा इंद्रसिंग चोटा ला। वो इंडर्श्यलिस्ट। हाँ जी, उनका एक लोता छो रहा हूँ है। अरे तुमने ये जो सब पहना है। इसे बसक लिए है। अभी पड़े के मारे कांडिड है। और क्या। अरे यार, तो फिर तुम से कोई रड़की क्यों नहीं बढ़ रही है। तुम में कोई बहुत बड़ा खोट होगा। अरे मेडम, इस इदर से तु तु तीन बर शे कप करा चुका हूँ। ड़क्टर के तुम आ फिजिकल इप्टली फिट हो। तो मेंटल ही प्रॉब्लम होगा। अरे तो साथी में मेंटल के के काम। माना मतलब है कि माइंड हो गे तु बीवी आके मेंटल कर दिया है। अच्छा, आपकी अम्मा ने आकर आपके बापु को अगर मेंटल कर दिया होता ह। हो इतने बड़े इंडस्टिलिस होते है। कोही अपवात है कि मान ओं अधर इंडिया है। अहर लड़की ग्रेट होता है। मैं ना मानता। तो क्या चोरी ग्रेट होती ह। कोही तो एक पंआर मेरे से पड़ती। अरे पटने को और ग्रेट होने का क्या कनेक्शन है? अच्छा, अब आप ये गएंगे कि अंगुर और किस्मिस के के कनेक्शन? अरे अंगुर सुखे तो किस्मिस बने, लड़की पटे तो बीवी बने अर रड़की पटने, इसलिए वो हर की सीवो नहीं पट जाती रड़की पटने से पहने बहुत कुछ देखती है जैसे के? जैसे की रड़का दिखता कैसा है, कितना कमाता है, उसका भुटका भरदवार है या नहीं अच्छा, छोरी छोरा देखी है लाइक इंसरेंस पॉलिशी? अब वो जो भी हो, तर आजकल ही सब कुछ देखना पड़ता है मतलब साही कहात है तो पड़गे जूटी कौनसी खावते? यही कि प्यारन ना हो गए है हाँ, आजकल तो ऐसा है कि देखो, परको, फिर पटो, नहीं तो बोला बाज हटो अच्छा, चले थारने बाजी माणने अब मारे को बताओ, मारो में किये कमी है अच्छा कासा रही शूट, गर है, पैसा है, गाड़ी है, सब कुछ है फिर बीना पट्टी ससुनी कोई अरे यही बाद तो मेरी भी समझ में नहीं आ रही है सच्चिक है? हाँ वाणसे, कल पर बोहां से उठो क्यो? उठो उठो, उठो यहां हो कि के भाद हो? सरुआ समझ्या सामदान के उंदर खोल रहता है और था यह फास मारे समझ्या कोई समदान नहीं तो तैर रह खे काम इस पुर्शी पर हाँ, हाँ हाँ अजी ठोटे लगता पे तु ऐसा नहीं कर सकते हैं तो मेडम करने पे आ गया ना तो तारी पे ठगीया केस भी ठोग सकूँ है ठगीया केस पर मैंने तो तुम से अब तो कोई पैसे लिये ही नहीं अर ना लिये अब ले लो मैं तो इज़त से प्रपोस कर रहा था पर तुम मान ही क्या तो अब तो फसाना ही पड़ेगा देखो प्लीज ऐसा मत करो प्लीज प्लीज में से शाजी करो अरे और तुम किसी भी आप लड़गी के लिए एक लाइस इंस पॉलसी ही हो पर गोजी तुमारी कोरुपदी माबाप है ना वो कभी हमारे रिष्टे को एक्सेपने करेंगा अरे यह सब फिल्मों में होता है प्रैक्टिकली लाइस में नहीं मैं प्रैक्टिकली लाइस में वो कड़ देना है जो फिल्मों में हुआ है क्या मैं अपने माबापो अगर दूआर छोड़ दूँगा अच्छा तो अपने माबाप को घर का और छोड़ दोगे हां तो तो तुने अपने महनत से कुछ दो पैसे तो कमाई है नी तु बापु का घर छोड़ने की बाद में खाने, पीने, रहने हर चीज के लिए मोहताज हो जाएगा तो फिर तेरे में और रास्ते की भीकारी में फर्की क्या बचा तुम्हारे को भीकारी बोल रही है? हाँ, और अभी कुछ समय बाद लोग तुछे रेपिस भी बोलेंगे रेपिस? यामी बलत काली? हाँ, अभी अपने कपडे फार्फोर सोर्जोर से चिला तो कि बच्छाओ बच्छाओ ये कमीरा मेरी इसल्स लुख रहा है अरे, कहा है बात का बकंगड बना रही है छोरी? शुरुवात किसने की थी? मेरी आफिस पे ताला खुटेगा? उप तो मारी गल्दी थी, मैं मान रही हूँ ना, अब तो मैं जाव भी लिया हूँ अजस्टो, वापस तो भी आएगा? अब तो अधिस साथ जनम पर तेरे द्रम ना पलटनेगा तो यह लोग, अपने पैसे लेते जोओ, कि मैं पैसे सिर्फ अपने काम के लेते हूँ लोग? लोग? ना, ना, अपने सिर्फ तू रख ले जो मारे माबापू कभी ना कर पा है बापू के साया के बेन हमारे के वाकात है और जिसकी कोई वाकात ने उससे कोई सादी क्यों करेगा? अब तो सादी का भूत भी उतर गया पहले जाके काम दाम करके अपनी आउकात बढ़ाऊंगा इसके बाद सोचू हूँगा अपर अच्छ, चलता हूँ फर, थैंक यू अच्छा, और एक बाद बता सकोगी पुछो जब मैं अपने पैरों पे खड़े जाऊंगा, तब तो कोई छोरी पढ़ जाएगी हाँ, तब तो क्या पता, शायद मैं ही पढ़ जाओ नहीं? हाँ, अब सर्वसमस्या समाधान केंद्र खोला हुआ है तो समस्या समाधान कोप करना ही पढ़ेगा ना? कि और अब करना हसाज है कर दो कर दो से हम लन्हें कर दो धर कर दो झाल झाल